Hello dosto, मैं जीशान सैफी MZS woodwork पर लेकर आया हूं मॉडर्न किचन के partition को कैसे बनाया जाता है। 19 mm की प्लाई के माध्यम से हमने इस partition को बनाया है। कंप्लीट डिटेल के साथ इस वीडियो में मैंने इन्फॉर्मेशन को शेयर किया है ताकि वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट जानकारी समझ आए और किस तरह से partition को बनाना चाहिए मॉडर्न तरीके से, ये जानकारी आप तक पहुँचे, आप भी इस तरह के partition को काफ़ी आसानी से बना पाएँ। तो काफ़ी लोगों का एक कन्फ्यूज़न भी रहता है, कुछ लोग किचन को ओपन रखते हैं, कुछ लोग किचन को कवर करके रखते हैं। जो लोग किचन के partition को कवर करना चाहते हैं, उसमें गेट वगैरह लगाना चाहते हैं, तो ये जो हमारी किचन होती है उसी की लेमिनेट, जो किचन के कैबिनेट होते हैं उसी कलर के लेमिनेट से भी कवर किया जा सकता है। हमने इस partition में वुडन कलर के लेमिनेट का यूज़ किया है तो काफ़ी अच्छा कलर लगता है और काफ़ी यूनिक भी लगता है। प्लस हमने इसके साथ में वाइट कलर को अटैच किया है तो आप देख ही सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक बनकर आ जाता है। दोस्तों, इस तरह के partition कराने में कितनी कॉस्ट आती है ये जानकारी भी मैं आपको डिटेल के साथ दूंगा, आप वीडियो में बने रहें। कुछ ही मिनट की ये वीडियो रहेगी, पूरा प्रोसेस इसी वीडियो में आप सीख जाएंगे और partition को बनाने का सही तरीका आपको मालूम हो जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि ये इन्फॉर्मेशन और भी लोगों तक पहुंचे। जो लोग partition को लेकर कंफ्यूज हैं तो उनको काफ़ी अच्छा आइडिया वीडियो के माध्यम से मिल सकता है। दोस्तों, अगर मैं बात करूं एरिया की, ये 7 फीट इसकी लेंथ है। अगर बात करें इसकी चौड़ाई की, तो 4 फीट से कम है। तो ऐसा होता है कुछ किचन के जो एरिया होते हैं वो थोड़े कम होते हैं, किसी के थोड़े ज़्यादा होते हैं, तो इस तरह से आप उसको डिज़ाइन कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पर ये सेल्फ दिया, इसकी थोड़ी सी लेंथ को बड़ा कर सकते हैं, इसकी चौड़ाई को बढ़ा सकते हैं, बड़े किचन के partition में भी काम कर देगा। बाकी आप डिज़ाइन अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। इस वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूं और आपको ये जानकारी काफ़ी आसान तरीके से देता हूं partition को कैसे बनाया जाता है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। फर्नीचर वर्क से जुड़ी सभी जानकारी काफ़ी आसान तरीके से मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ ताकि वीडियो के माध्यम से आपको काफ़ी अच्छा आइडिया और जानकारी प्रोवाइड हो सके।
दोस्तों ये वीडियो कुछ ही मिनट की रहेगी और किचन के partition को बनाने का कंप्लीट प्रोसेस एक ही वीडियो में आपको समझा दूंगा किस तरह से बनाया जाता है। सिर्फ वीडियो को ध्यान से देखना है। सबसे पहले हमें अपने partition की चौड़ाई को नाप लेना है, इसकी चौड़ाई कितनी है, तो जो भी इसकी चौड़ाई हो उसी के हिसाब से हमें इसकी कटिंग करनी होती है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, ये लगभग 45 इंची 2 सूत हमारी सबसे नीचे की जो चौड़ाई है वो 45 इंची 2 सूत है। उसके बाद हमें इसको 20 से भी नापना है क्योंकि इसका साइज़ सेम नहीं हो पाता है, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत फ़र्क होता है। तो जो भी साइज़ हमारा सबसे कम होगा हम उसी के हिसाब से इसकी making करेंगे, यानी इसको बनाएंगे। और हमें इसको सबसे ऊपर भी इसका मेजरमेंट कर लेना है, कितना साइज़ हमारा ऊपर है, कितना साइज़ बीच में है और कितना साइज़ सबसे नीचे है। तो इस बात का खास ध्यान रखना है। जब हमारा ये 3 साइज़ नप जाता है उसके बाद हमें इसकी लंबाई को नाप लेना है, इसकी लंबाई कितनी है, और इसकी जो हमें लंबाई को नापना है वो दोनों साइड से नापना है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, ये लगभग 89.25 इंची या 89.5 इंची हमारी इसकी लंबाई है। तो दोनों जगह से हमें इसको नाप लेना है कितना साइज हमारा लंबाई का आ रहा है। तो ये हमारी 90 इंची और 89.5 इंची, आधा इंची का इसमें फ़र्क है। उसके बाद हमें इसकी मार्किंग कर लेनी है 13 इंची 14.25 इंची, पौन इंची की जो प्लाई है हमारी वो partition के तौर पर हम यहाँ पर लगाएंगे। सेम इसी तरह से एक पौन इंची की प्लाई को दीवार से मिलाकर मार्किंग को उतार लेना है। फिर हमें यहाँ पर भी प्लाई को खड़ा कर लेना है इसके साइड में। उसके बाद साइज़ को नाप लेना है हमारा गेट कितना आएगा। तो लगभग हमारा ये 30 इंची का गेट आ जाएगा और 30 इंची का गेट किचन के लिए काफ़ी परफेक्ट है। 2 फीट में भी गेट बना सकते हैं, बाकी इससे बड़ा साइज़ है उसके हिसाब से ही बना सकते हैं। उसके बाद जो इसके अंदर पिलर लगा है उसके साइज़ को नाप लेना है कितना आ रहा है, परफेक्ट साइज़ को नाप लेना है। फिलहाल यहाँ पर 11.5 इंची है, तो उसी के हिसाब से हमने इसका ये स्ट्रक्चर बना लिया है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। किचन के partition की वीडियो शूट नहीं हो पाई थी, किसी कारण कुछ प्रॉब्लम हो गई थी जिसकी वजह से इसकी वीडियो नहीं शूट हो पाई। लेकिन मैं आपको फिर भी समझा देता हूँ। इसके नीचे हमने ये 1.5 इंची की बेस बनाई है। उसके बाद जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं तो ये लगभग हमारा 13 इंची का ये कंप्लीट है, 13 इंची का। उसके बाद हमने यहाँ पर ये 1.5 इंची की पट्टी लगाई है जो कि हमारे जो पिलर है ये वहाँ पर सेट हो जाएगी। इसको लगाने की मेन वजह ये है, इससे मजबूती बनी रहती है। तो इसकी जो चौड़ाई है वो 10 इंची है। जैसे पिलर हमारा 11.5 इंची का था तो हमने इसकी थोड़ी कम रखी है क्योंकि पिलर का साइज़ नीचे अलग है ऊपर अलग है। आपको जो नीचे का कम साइज़ है उसके हिसाब से बनाना है। जैसे कि आप देख ही सकते हैं हमने ये कुछ इस तरह से बनाया है। इसकी जो कंप्लीट लेंथ थी वो 90 इंची थी। partition के अंदर हमने लेफ़्ट साइड में ये कुछ partition दिए हुए हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। तो हम इन partition का अंदर की साइड से यूज़ कर सकते हैं। इसमें गिलास के सेल्फ लगाएंगे। तो इसका कुछ ये प्रोसेस है इस स्ट्रक्चर को बनाने का। स्क्रीन पर आप देखकर समझ गए होंगे इस स्ट्रक्चर को किस तरह से बनाना है। जो भी हमारा साइज़ है उससे आधा इंची कम करके इसकी कम रखना है। और जो इसकी चौड़ाई वाला एरिया है यहाँ से हमें 2 से 3 सूत कम रखना है। जब किचन का जो partition है, जो एरिया है, उसको अच्छे से मेजरमेंट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इसको हम रख के चेक कर लेते हैं। तो इसको रख कर भी चेक करना है और इसकी जो लेंथ है, चौड़ाई है, उसमें हमने तकरीबन 2 से 3 सूत इसको लूज़ रखा है। जो भी इसका साइज़ ऊपर कम हो या फिर नीचे कम हो उसके हिसाब से 2-3 सूत कम रख लेना है। उसके बाद लेवल से इसको चेक कर लेना है ये सीधा है या फिर सीधा नहीं है। अगर ये सीधा होता है तो इसकी मार्किंग कर लेनी है। उसके बाद इसका मेजरमेंट कर लेना है। जो हमारा इसमें डोर लगना है, दरवाज़ा लगना है, उसका अच्छे से मेजरमेंट कर लेना है। 3 साइड इसको नापना है, बीच में नापना है, सबसे ऊपर नापना है और सबसे नीचे नापना है, क्योंकि यहाँ पर हमारा दरवाज़ा लगेगा और दरवाज़े लगने वाली जगह परफेक्ट होनी चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ किचन के अंदर से इसका लुक देखने के लिए मिलता है। उसके बाद हमें इसमें 4 इंची के पेंच को टाइट कर लेना है, जो जिप्सन के पेंच होते हैं। हमने पहले ही अपने partition के सेंटर में होल कर लिया है, 6 mm के बिट से ड्रिल मशीन से होल कर लेने हैं। अगर तकरीबन partition की लेंथ 7 फीट है तो इसमें 6 से 5 होल कर सकते हैं। उसके बाद 4 इंची के स्क्रू से टाइल्स पे निशान को ले लेना है। इस तरह से हम निशान लेते हैं तो काफ़ी परफेक्ट तरीके से हमारा partition फिट हो जाता है। अब वो चाहे partition हो या फिर फर्नीचर काम की किसी भी तरह का इस तरह का जो पैनलिंग होती है उसकी मार्किंग अगर आप इस तरह से करते हैं तो काफ़ी परफेक्ट तरीके से निशान ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर जो भी मार्किंग की है, होल किए हैं प्लाई में 4 इंची के पेंच से, उसकी अच्छे से मार्किंग को ले लेते हैं। जब इसकी मार्किंग ले लें उसके बाद पेन की मदद से या स्केच की मदद से टाइल्स पर निशान ले लें, ताकि जब हम इसकी फिटिंग करें तो इन्हीं निशान पर हमारी फिटिंग आए। अगर इन निशान पर हमारी फिटिंग आती है तो काफ़ी परफेक्ट फिटिंग आएगी। उसके बाद हम partition को हटा लेते हैं। जो हमने निशान लिए हैं मैं आपको दिखा देता हूँ, काफ़ी अच्छे से और क्लियर तरीके से आप देख सकते हैं। तो ये हमारे पेंच का निशान है जो हमने 4 इंची के पेंच से इस पर मार्किंग की थी। तो हमारा ऊपर तक इसी तरह से मार्किंग आ जाती है। काफ़ी सिंपल तरीका है और ये तरीका काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। इस तरह से हम मार्किंग करते हैं तो काफ़ी परफेक्ट हमारे होल भी होते हैं। उसके बाद दोस्तों ड्रिल मशीन को उठाना है, हैमर मशीन को उठा लेना है। हैमर मशीन के अंदर 6 mm या 8 mm वाला बिट लगा लेना है, या फिर जो भी आपकी प्लास्टिक के फिसर का साइज़ है उसके हिसाब से आप बिट लगा सकते हैं। बाकी हम इसमें 1.5 इंची वाले बिट की फिटिंग करेंगे। उसके बाद इसमें जो हमने मार्किंग की है इसमें सभी जगह पर होल को कर लेना है। कुछ इस तरह से हैमर मशीन की मदद से सभी होल को कर लेना है। इस वीडियो में दोस्तों मेरी कोशिश है काफ़ी डिटेल के साथ इन्फॉर्मेशन को शेयर करूं, ताकि वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको मिल पाए। क्योंकि दोस्तों कारपेंटरी का जो काम है सिर्फ एक आइडिया के तौर पर होता है, समझ के तौर पर होता है, क्योंकि इस काम में जो है सबसे मेन समझना होता है। अगर वीडियो के माध्यम से काफ़ी काम अब आसान हो चुका है दोस्तों। मैं भी अपने चैनल पर काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। अगर आप न्यू कारपेंटर हैं तो कहीं ना कहीं आपकी वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी हेल्प होती होगी। जैसे दोस्तों हमने ये सभी होल को कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद जो हमारी प्लास्टिक की गिट्टी होती है, फिसर होते हैं, उनको होल में सभी जगह पर लगा लेना है। कुछ इस तरह से हथौड़ी की मदद से सभी होल में फिसर को लगा लेना है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। उसके बाद partition को उठा लेना है और partition को फिक्स कर लेना है। जो हमने अंदर इसकी मार्किंग की थी टाइल्स पर स्केच से मार्किंग को उतारा था, उसी मार्किंग पर इसको रख लेना है। तो हमारी फिटिंग कंप्लीट हो चुकी है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। दोस्तों इसको अब जो हमें इसके आगे का प्रोसेस है उसमें 4 इंची के जो हमारे स्क्रू हैं उनको टाइट कर लेना है। तो ड्रिल मशीन की मदद से हम इनको टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पर पेंच लगाने में थोड़ी सी परेशानी हुई क्योंकि ये जगह थोड़ी कम थी, ड्रिल मशीन रोकने में यहाँ थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन फिर भी हमारे पेंच काफ़ी अच्छे से इसमें टाइट हो गए। तो हमने एक जो इसकी लाइन है यानी जो इसकी लंबाई वाला एरिया है इसमें 7 पेंच को लगाया है। तो दोनों साइड आपको पेंच टाइट कर लेने हैं। जो हमारा एरिया है ये सिंगल वाली जो प्लाई लगी है यहाँ पर हमें पेंच को थोड़ा सा लूज़ रखना है क्योंकि इसको फिट करना सबसे मेन है। तो सीधी धार की पट्टी से इसको चेक करना है। जब भी आप इसमें स्क्रू को टाइट करें तो सीधी धार की पट्टी से चेक करें। जैसे कि आप देख ही सकते हैं स्क्रीन पर, मैं थोड़ा आपको करीब से भी दिखा देता हूँ। तो इसके बीच में ये गैप है, यानी इसके ऊपर तो फिक्स है ये और नीचे काफ़ी अच्छा खासा गैप है, लगभग 3 सूत का या फिर 4 सूत का भी गैप इसमें देखने के लिए मिल सकता है। दोस्तों उसके बाद आपको अपनी प्लाई की फन्नी की कटिंग कर लेनी है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, इस तरह से प्लाई की फन्नी काट लेनी है और हमें इस फन्नी को बार बार रख के चेक कर लेना है और इसमें फेविकोल को ज़रूर लगाना है क्योंकि इसी के बेस पर हमारा ये partition फिट होगा। तो हमें जगह जगह पर इस फन्नी को फिट कर लेना है और बार बार अपनी सीधी धार की पट्टी को चेक करना है क्योंकि इस एरिया में हमारा दरवाजे की फिटिंग होगी। तो ये फन्नी हमें नीचे भी लगानी है, लगभग 5 इंची ऊपर भी लगानी है, इसके अंदर से भी लगानी है। इस बात का खास ध्यान रखना है। तो बार बार आपको चेक करना है क्योंकि इस काम में काफ़ी अच्छा खासा टाइम लग जाता है और ये काम बिल्कुल सीधी तरीके से अगर होता है तो काफ़ी अच्छी फिनिशिंग भी आती है और काम देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। दोस्तों अब जो ये फन्नी है हमारी, ये सबसे नीचे भी लगानी है आपको, उसके 5 इंची ऊपर भी लगानी है, फिर से 5 इंची ऊपर लगानी है। जब भी फन्नी की फिटिंग करें आप, जब भी फन्नी को इस गैप के अंदर लगाएं तो सीधी धार की पट्टी इस पर रख के ज़रूर चेक करें और फन्नी पर फेविकोल को ज़रूर लगाएं ताकि जो हमारी फन्नी है वो बिल्कुल मजबूती से अंदर सेट रहे और लॉन्ग टाइम तक हमारा दरवाज़ा अपनी जगह बिल्कुल सेट रहे। इस तरह से अगर आप फिटिंग करते हैं तो काफ़ी अच्छी फिटिंग भी आएगी और काम भी काफ़ी परफेक्ट तरीके से होगा। दोस्तों अब जो ये गैप लग रहा है आपको, तो इसके अंदर आप प्लाई को भी रख सकते हैं। प्लाई की जो कट पीस होती है, कटिंग होती है, उसको भी भर सकते हैं। उसको भरने से भी हमारा जो ये गैप है ये बिल्कुल पूरी तरीके से कवर हो जाता है। फिलहाल जो इसके अंदर आपको फन्नी लगानी है, इसमें इस बात का ध्यान रखना है, पहले ही इसकी कटिंग को कर लेना है। उसके बाद जब फन्नी अंदर की साइड से भी लग जाए और बाहर की साइड से भी लग जाए तो स्क्रू को टाइट कर लेना है। फिर से हमें सीधी धार की पट्टी को रख के चेक कर लेना है, जो हमने इसमें स्क्रू को टाइट किया है वो ज़्यादा अंदर तो नहीं है। अगर ज़्यादा अंदर हो जाते हैं तो थोड़ा सा स्क्रू को इसके लूज़ करके वहाँ पर भी फन्नी को लगा लेना है ताकि हमारी सीधी धार की ये जो एरिया है बिल्कुल सीधी धार में रहे। जब ये आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो हमारा ये प्रोसेस बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। तो यानी इसमें हमारे पेंच भी कंप्लीट लग चुके हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर ये प्लाई को लगाना है। HD HMR वाली प्लाई को हम 2 सूत वाली जो प्लाई होती है उसको लगाएंगे इतने एरिया में L type में, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। क्योंकि जो इसके अंदर हमने ये बॉक्स बनाया है ये इसके अंदर से काम आएगा, शीशे के सेल्फ लगाएंगे। अब जो हमें इसमें लगाना है, इसके अंदर ग्राउंड हमें लेमिनेट लगानी है। ये जो लेमिनेट है हमारी ये वुडन कलर की है। हमें अंदर की साइड से एक धार माइका की सीधी कर लेनी है रंदे की मदद से। तो इस साइड की हमारी ये प्लाई है माइका है, इस माइका पे अच्छे से आपको रंधे को लगा लेना है। इसकी धार बिल्कुल सीधी कर लेनी है ताकि अंदर की साइड से हमें रेती या फिर रंधा लगाने की ज़रूरत ना पड़े, सिर्फ बाहर की साइड से हम रेती को लगाएं। जब इसकी एक धार सीधी हो जाती है उसके बाद इसको रख के चेक कर लेना है और बार बार आपको इसको चेक कर लेना है। उसके बाद इसकी बिल्कुल परफेक्ट मार्किंग को उतार लेना है, जो कि हमारी फाइनल कटिंग रहेगी। अगर फिर भी आप इसकी कटिंग थोड़ा एक्स्ट्रा लेकर चलें, क्योंकि रंधा लगाकर इसकी बार बार आपको चेक कर लेना है। 2 से 3 बार अगर आप चेक करते हैं तो तीसरी टाइम में हमारी ये माइका परफेक्ट तरीके से आ जाती है। दोस्तों हमने फेविकोल लगा लिया है, माइका पर भी और प्लाई पर भी, दोनों जगह फेविकोल को लगा लेना है। उसके बाद कपड़े से इसको सेट कर लेना है। कपड़े से अगर हम सेट करते हैं तो काफ़ी परफेक्ट तरीके से माइका सेट हो जाती है। उसके बाद रेती की मदद से इसकी फिनिशिंग कर लेनी है। ये ऊपर की साइड हमारी जब माइका लग जाती है तो फिर इसकी लंबाई वाले एरिया में भी हमें माइका को लगा लेना है। जो प्रोसेस है माइका लगाने का सेम ही रहेगा। इस पर पहले अंदर की तरफ से हमें रंधे को लगा लेना है, अंदर से मिला लेना है और बाहर की साइड इसको एक्स्ट्रा छोड़ देना है। बाहर की साइड रेती की मदद से हम इसकी फिनिशिंग करेंगे। तो इस पर मास्किंग टेप ऊपर और नीचे लगाने के बाद इसकी जो बाहर वाली साइड है उस पर रेती की मदद से इसकी फिनिशिंग कर लेनी है। माइका को जो एक्स्ट्रा काटना है वो तकरीबन 2 से 3 सूत माइका को एक्स्ट्रा काटें, क्योंकि एक्स्ट्रा माइका पर रेती लग जाती है। उसके बाद जब हमारी लंबाई वाला एक partition पर माइका लग चुकी है, सेम इसी तरह से दूसरे वाले partition पे भी हम माइका को चिपका लेते हैं और एक साइड हमने यहाँ पर भी रंधे को लगा लिया है। उसके बाद ये हमारी 1.5 इंची की पट्टी है जो कि बाहर की साइड से हमें लगा लेनी है, क्योंकि इसका जो दरवाज़ा खुलना है वो अंदर की साइड खुलना है। तो आप अपने हिसाब से इस पट्टी को लगा सकते हैं, दरवाज़ा किस तरह से खोलना है। तो ये जो है अलग अलग काम का अलग अलग हिसाब होता है। अब किसी का दरवाज़ा बाहर को खुलता है, किसी का अंदर। ये जो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ इसमें दरवाज़ा हमारा अंदर खुलेगा, तो ये एक तरीके का हम पाताम बना रहे हैं, इसके अंदर हमारा दरवाज़ा फिट हो जाएगा। तो हमें इसमें कील की मदद से और फेविकोल लगाकर 3 साइड हमें इस तरह की जो 1.5 इंची की पट्टी है इसकी फिटिंग कर लेनी है, इसको लगा लेना है 3 साइड पर। तो एक साइड हमारी लगकर कंप्लीट हो चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। सेम इसी तरह से हमें तीसरी वाली साइड पर भी लगा लेना है, लंबाई वाले एरिया में भी। इस वाली साइड पर भी हम इस पट्टी को लगा लेना है। दोस्तों इस वीडियो में मैं कोशिश कर रहा हूँ काफ़ी डिटेल के साथ जानकारी को शेयर करूँ, ताकि वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी नॉलेज और जानकारी आप लोगों को देखने के लिए मिले। तो उसके बाद जब भी आप यहाँ पर कील लगाएँ तो अपनी चौरसी या फिर उस जगह पर फन्नी लगा लें, ताकि जो हमारी इसमें पीछे गैप है इसमें कील अच्छे से नहीं ठुक पाती है। तो दोस्तों हमारी 3 साइड ये 1.5 इंची वाली पट्टी लगकर कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद मैं आपको थोड़ा नाप के भी दिखा देता हूँ। तो ये 1.5 इंची में हमने कटिंग की थी। अब जो इसका सामने की टक्कर है ये भी 1.5 इंची की हमारी हो चुकी है। उसके बाद ये HD HMR है। उसके बाद हम इसे जो लगाएंगे वो L type में लगाएंगे। तो इसकी मार्किंग कर लेते हैं। मार्किंग करने के बाद हमें इसकी डायरेक्टली कटिंग को कर लेना है। जो भी हमारा साइज है, जो भी आपका साइज आता है उसके हिसाब से आप उसकी कटिंग कर सकते हैं। पहले हम इसके ऊपर लगाएंगे और हमने यहाँ पर ये कट भी लगा दिया है ताकि जो दूसरा वाला पीस ज्वाइन करे वो आधा हमारी प्लाई पर आ जाए। तो इसमें 1 इंची की सर वाली कीलों से हम इसकी फिटिंग अच्छे से कर लेते हैं। तो आप दोस्तों वीडियो में बने रहें, मैं आपको डिटेल के साथ जानकारी दे रहा हूँ। उसके बाद जब ये ऊपर की साइड हमारा HDHMR लग जाता है, इसके पास में जो ये लंबाई वाला एरिया है तो इस पर भी हमें HDHMR को लगा लेना है। कुछ इस तरह से हमने इसमें एक खांचा बना दिया था ताकि इस खांचे के अंदर हमारी जो प्लाई है वो आधी प्लाई पर लग जाए इसमें कील, और दूसरी वाली प्लाई भी आधी प्लाई पर लग चुकी है। उसके बाद इसका साइज़ थोड़ा कम है तो हम इसके नीचे जोड़ लगाएंगे। तो कुछ इसके इस तरह से आपको इसकी फिटिंग कर लेनी है। इसकी जो कटिंग करनी है वो बिल्कुल प्रॉपर करनी है, एक जैसी सीधी कटिंग कर लेनी है एक ही टाइम में। उसके बाद जो इसके नीचे का टुकड़ा है इसको भी नाप कर इसकी भी कटिंग कर लेनी है और कुछ इस तरह से इसको ज्वाइंट कर लेना है। और बाद में जो इसके साइड में आता है लगभग ये 1.5 इंची का, लगभग एक 1.5 इंची का एक HDHMR का पीस है, इसकी भी कटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों हमारा ये सभी जगह पर HDHMR भी लग चुका है। तो ये प्रोसेस तो हमारा कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। उसके बाद का जो प्रोसेस है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो हमने 1.5 इंची की पट्टी लगाई थी इस पर भी हमने लेमिनेट को लगा लिया है। तो अब अंदर से पूरा हमारा इसमें पूरी जगह पर लेमिनेट लग चुकी है। जो अंदर की टक्कर है उस पर टक्कर टेप भी हम लगा लेना है हमें। तो ये जो इसके सिंगल वाला जो हमारा ये 19 mm की प्लाई का लंबाई में पीस है, इसके जो साइड है यहाँ पर हमने प्लाई की फन्नी कटिंग करके भर दी है, अंदर भर्ती कंप्लीट कर दी है जो तो कट पीस होता है। उसके बाद हम इस पर फेविकोल लगाते हैं और इतने साइज़ की हमने एक लेमिनेट की पीस की कटिंग कर ली है, क्योंकि इतने एरिया में टक्कर टेप हमारा काम नहीं करता, उसकी चौड़ाई कम होती है। तो ऐसे सिचुएशन में हम माइका के पीस को ही लगा लेते हैं। तो इसको बिल्कुल टाइल्स से मिला लेना है, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। तो इस पर रंदा लगाकर इस तरह के पीस लगाने में दोस्तों टाइम लगता है, तो इसको बिल्कुल टाइल्स से मिला लेना है और बाहर की साइड इसको एक्स्ट्रा छोड़ देना है ताकि हम रेती की मदद से इसकी फिनिशिंग कर पाएँ। तो इसको आपको अच्छे से इसकी फिनिशिंग को कर लेना है। जब भी फिनिशिंग करें तो एक कपड़ा भी साथ में रखें ताकि इसकी साफ़ सफाई होती रहे। तो उसके बाद दोस्तों हमें जो माइका काटने वाला कटर होता है उससे कुछ इस तरह से लाइनिंग उतार लेनी है, क्योंकि दोस्तों ये हमारा HDHMR है, तो इस पर माइका चिपकाने के लिए हमें कुछ इस तरह से जुगाड़ बनाना पड़ता है। उसके बाद इसके साइज़ को नाप लेते हैं। जो भी इसकी वाइट का जो भी हमने ये HDHMR लगाया है, इतने एरिया में हमें वुडन कलर की लेमिनेट लगा लेनी है। जो भी इसका साइज़ आए दोस्तों उसको नाप लेना है। उसके बाद लेमिनेट की कटिंग करनी है। तो जैसे कि आप इस स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, इन कट के बिना हमारी लेमिनेट इस पर अच्छे से नहीं चिपक पाती। तो ये अंदर से कुछ हमारा लुक ये है। उसके बाद हम सीधा इसकी माइका की कटिंग कर लेते हैं। जो हमने साइज़ लिया है उसी के हिसाब से हमें इसकी माइका की कटिंग करनी है।
दोस्तों इसकी जो माइका की कटिंग करनी है वो कुछ इस तरह से करनी है। एक तो कटिंग करनी है इसमें एल टाइप में और दूसरी कटिंग करनी है जो हमारा इसमें दरवाज़ा लगना है, बाकी जो पीस बचता है वो हमारा दरवाजे पर लग जाएगा। तो ये जो एरिया है हमारा ये 4 फीट से थोड़ा कम है, तो इसमें भी जो 4 फीट से कम एरिया होते हैं उसमें ये फ़ायदा रहता है कि हमारा एक ही सीट में से काम हो जाता है। तो हम अब जो इसकी कटिंग करेंगे वो कुछ इसी तरह से करेंगे। इसकी लंबाई की भी कटिंग हो चुकी है और हमने इसका दरवाजे की भी कटिंग कर ली। उसके बाद हम इसको रख के चेक कर लेते हैं। हमने इसको एक्स्ट्रा रखा है, उसके बाद इसको रख के चेक कर लेना है कि इसकी लंबाई ज़्यादा तो नहीं है। अब इसकी हम फाइनल कटिंग काफ़ी आसान तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद हमें इस पर फेविकोल को लगा लेना है। तो दोस्तों कोशिश करना फेविकोल जो है वो हमारा अच्छी क्वालिटी का फेविकोल लगे। तो मैं इसमें जो यूज़ कर रहा हूँ वो फेविकोल मेरीन है, तो आप भी यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा फेविकोल है, रिजल्ट भी इसका अच्छा है। उसके बाद दोस्तों सभी जगह पर फेविकोल को अच्छे से लगा लेना है। तो इसमें जो हमने ये माइका कटिंग करने वाले कटर से HDHMR में कट लगाए हैं, इसमें काफ़ी अच्छे से फेविकोल भर चुका है और हमारी लेमिनेट पे भी फेविकोल लग चुका है। दोनों जगह फेविकोल को अच्छे से ही लगाना है, माइका पर भी फेविकोल को लगाना है और प्लाई पर भी। तो उसके बाद हम इसकी फिनिशिंग कर लेते हैं। जो भी हमारी ये माइका एक्स्ट्रा है इसकी रेती की मदद से ध्यान से फिनिशिंग करनी है और रेती को ध्यान से चलाना है। दोस्तों हमारी फिनिशिंग हो चुकी है, मास्किंग टेप लग चुका है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वीडियो थोड़ी सी फास्ट भी रहे और काफ़ी जल्दी प्रोसेस भी समझ में आ जाए, क्योंकि ज़्यादा लॉन्ग वीडियो होती है तो आप लोग प्रॉपर तरीके से देख नहीं। तो ये साथी भी हमारे वीडियो में आना चाहते हैं तो इन्होंने लाइक के लिए बोल दिया है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और एक और हमारे ये छोटे भाई हैं तो इनको हमने इंची टेप हाथ में दे दिया है। तो हम दूर का साइज़ को ले लेते हैं। जो भी हमारा साइज़ है उससे हमें सूत 2 सूत एक्स्ट्रा कटिंग कर लेनी है। इसकी चौड़ाई को भी नाप लेना है और इसकी लंबाई को भी नाप लेना है। जो भी इसका साइज़ आए उसके हिसाब से कटिंग करनी है। नीचे तकरीबन हमें जो गैप देना है दरवाजे को चलने के लिए उसको लगभग 3 सूत कम कटिंग कर लेनी है। फ़िलहाल हमें इसकी थोड़ी एक्स्ट्रा कटिंग कर लेनी है, लंबाई के एरिया में भी कटिंग कर लेनी है और इसकी चौड़ाई के एरिया में भी कटिंग कर लेनी है। दोस्तों जब हमारी कटिंग फाइनल हो जाती है उसके बाद हम इसको लाकर चेक कर लेते हैं किस तरह से जो हमने कटिंग की है दूर किस तरह से दरवाज़ा हमारा आएगा। उसके बाद इसके नीचे फ़िलहाल तो हमने कुछ नहीं रखा है। जब ये इस तरह से रख लें इसको नीचे बिल्कुल मिलाकर, जो हमने ये लंबाई वाला एरिया है तो यहाँ पर इस तरह से इसकी मार्किंग को उतार लेना है। ऊपर से भी मार्किंग को निशान लगा लेना है और इसके जो लंबाई वाला एरिया है इस तरह से इसके सेंटर में और सबसे नीचे भी मार्किंग को उतार लेना है। दोस्तों ये इसका बिल्कुल परफेक्ट तरीका है। दोस्तों अब जो ये हमारा दरवाज़ा है इसमें हम आधा पौन का कब्जा लगाएंगे, सॉरी आधा आधा इंची वाला कब्जा लगाएंगे। तो उसके हिसाब से हमें जो इसमें कब्जा लगाने वाले हैं उस हिसाब से ही कटिंग करनी है, ताकि हमारा कब्जा भी आ जाए इसमें और कब्जा लगने के बाद ये थोड़ा लूज़ भी रहे, क्योंकि इसका अंदर हमने पाताम बना दिया है। अगर ये एक सूत या फिर 1.5 सूत भी अंदर लूज़ रहेगा तो उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। जब हमारी इसमें फाइनल कटिंग हो जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो हमारा जो दरवाज़ा है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आ चुका है।
उसके बाद हमें अब इस पर लेमिनेट को लगा लेना है। तो लेमिनेट का जो हमारा इसमें पीस बचा हुआ था उसी की हमें कटिंग कर लेनी है और दोनों जगह पर फेविकोल को लगा लेना है, माइका पर भी और प्लाई पर भी। जब उसके बाद हमें रेती की मदद से जो हमारी माइका एक्स्ट्रा है उसकी फिनिशिंग कर लेनी है और रेती को थोड़ा ध्यान से ही चलाना है, क्योंकि दोस्तों रेती से कभी-कभी ऐसा होता है कि इसके कोने टूट जाते हैं। तो हमारा पल्ले भी कंप्लीट हो चुका है, दरवाजे पर लेमिनेट भी लग चुकी है और मास्किंग टेप भी लग चुका है। दरवाज़ा पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। इसमें जो हम ये कब्जा लगाएंगे ये आधा आधा इंची वाला कब्जा है दोस्तों, इसके हिसाब से ही हमने इसकी कटिंग की है। तो अब हम इस पर दोस्तों मास्किंग टेप हटाने के बाद में टक्कर टेप को लगा लेना है कुछ इस तरह से। जो कलर हमारा लेमिनेट का होता है मार्केट में, उसी कलर का टेप काफ़ी आसानी से मिल जाता है। जब इस पर टेप लगाएं तो तीन साइड हमें सिर्फ इस पर टेप लगाना है। और यहाँ पर एक जाली है जो कि किचन में हमारी लगती है, जाली किचन डोर में लगती है, सिलेंडर वाले एरिया में। हमने इस किचन के मेन डोर में भी जाली को लगा दिया है ताकि इस जाली से थोड़ा ऑक्सीजन वगैरह कंट्रोल में रहे। तो ये जाली भी हमारी लग चुकी है। ये जो जाली मैंने लगाई है दोस्तों, ये 1 इंची की सर वाली किलो से लगाई है, उसकी थोड़ी सी कटिंग कर लेनी है, उसके बाद जाली को ठोक लेना है। तो ये जो हमारा दरवाज़ा है ये कंप्लीट हो चुका है। इसमें तीन साइड हमारा टक्कर टेप भी लग चुका है। अब दोस्तों इसमें जो नंबर आता है वो हमारा कब्जा लगाने का आता है। कब्जा लगाने से पहले ये ध्यान रखना है, इसका टेपर ज़रूर कर लेना है। तो बिना टेपर के पल्ला नहीं लग पाता है। तकरीबन ये हमारा एक सूत का टेपर है, तो एक टक्कर पर एक सूत रंधे को लगा लेना है बिल्कुल सीधे तरीके से। उसके बाद 0.75 इंची के पेंच हमें टाइट कर लेने हैं और जो कब्जे का साइज होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, सूत दो सूत कम करके कब्जे की कटिंग कर लेनी है। उसके बाद 0.75 इंची के पेंच को अच्छे से इसमें टाइट कर लेना है और प्रॉपर तरीके से पेंच लगाने हैं। तो ये जो कब्जा है ये अंदर की तरफ से फेस में होना चाहिए। उसके बाद हम दरवाजे की फिटिंग करने के लिए दरवाजे को partition पर लेकर आ चुके हैं। अब दोस्तों हमें 0.75 इंची के पेंच की मदद से इसको टाइट कर लेना है। नीचे मैंने तकरीबन ये 2 सूत इसको ऊपर को उठा लिया है, यानी पल्ला हमारा 2 सूत ऊपर है, जो हमारी चलने की जगह है, पल्ला काफ़ी आसानी से चल पाएगा। तो एक पेंच हम सबसे पहले इसके नीचे लगा लेते हैं, उसके बाद एक पेंच को सबसे ऊपर लगा लेते हैं। तो इन 2 पेंच पर ही हम इसको चेक कर लेते हैं किस तरह से हमारी फिटिंग आ रही है। जो पल्ला है इसको लगाकर आपको चेक कर लेना है कि कहीं से अंदर तो नहीं होना या फिर बाहर तो नहीं होना। इस तरह से अगर आप फिटिंग करते हैं तो काफ़ी आसान तरीके से और परफेक्ट तरीके से फिटिंग कर पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैंने काफ़ी डिटेल के साथ जानकारी को शेयर किया है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। और अब जो इसमें पेंच आपको लगाने हैं वो तकरीबन 2 पेंच छोड़ के या फिर 3 पेंच छोड़ के, ज़्यादा पेंच इसमें नहीं लगाने हैं। 2 से 3 पेंच आपको छोड़ के पेंच को टाइट कर लेना है, क्योंकि फिर आपस में पेंच हमारे लगते हैं, प्रॉपर तरीके से पल्ला बंद नहीं हो पाता। अब दोस्तों हमारा पेंच भी लग चुके हैं, अब पल्ले को बंद करके चेक कर लेते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं तो काफ़ी अच्छी हमारी फिटिंग आ जाती है अगर हम इस तरह से इसकी मार्किंग अगर हम इस तरह से इसकी मार्किंग करते हैं तो। दोस्तों ये हमारा प्रॉपर तरीके से सेट हो चुका है। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर देना। ये कुछ इसका अंदर का एरिया है, तो अंदर भी आप देख सकते हैं इसमें शीशे के सेल्फ लगेंगे। ये जो आप फ्री स्पेस देख रहे हैं तो यहाँ पर शीशे के सेल्फ लगेंगे। और इसमें सबसे ऊपर हमने कि छोटा पल्ला बनाया है, बाद में इसकी रिक्वायरमेंट आ गई थी तो इसलिए मैं वीडियो में नहीं दिखा पाया। बाकी आप इसको ओपन भी रख सकते हैं, इसमें पल्ले भी लगा सकते हैं। जो जैसे कि आप देख सकते हैं पल्ले के अंदर काफ़ी अच्छा खासा ग्रुप है, लगभग 1-1.5 सूत का ग्रुप है, तो इसमें काफ़ी इजीली हमारा पल्ला काम करता है। तो कुछ इस तरह से आप मॉडर्न partition काफ़ी आसान तरीके से बना सकते हैं। तो जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इस तरह के partition और फर्नीचर के काम से जुड़ी सभी जानकारी मैं काफ़ी आसान तरीके से आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ आई होगी और पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। मैं फर्नीचर वर्क से जुड़ी सभी जानकारी काफ़ी आसान तरीके से आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। दोस्तों काफ़ी लोग वीडियो को कंप्लीट नहीं देख पाते हैं तो कहीं ना कहीं स्टेप मिस हो जाता है। जैसे मैं इसके प्राइस वगैरह बताता हूँ तो वो भी मिस कर देते हैं, फिर बाद में कमेंट में लिखते हैं। मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूँगा, वीडियो को कंप्लीट देखा करें ताकि आपको भी पूरा प्रोसेस समझ आए कितनी कॉस्ट में इस तरह का partition को बनाया जा सकता है। इस तरह का अगर आप partition बनाना चाहते हैं, उसमें अच्छी क्वालिटी की लेमिनेट और अच्छी क्वालिटी की प्लाई का यूज़ करना चाहते हैं तो ये तकरीबन हमारा 20,000 से लेकर 25,000 के बीच में हमारा partition बन जाएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच पाए किचन के partition को कैसे बनाया जाता है। और कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी। दोस्तों इस वीडियो से मैं अलविदा लेता हूँ, बहुत जल्द मुलाकात करता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक आप मेरे चैनल पर और भी वीडियोस अपलोड है उनको चेक कर सकते हैं, ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिलेगा। खुदा हाफिज़।